क्या आपने कभी सोचा है कि आज से 50 साल बाद मेडिकल फील्ड का क्या फ्यूचर होने वाला है? क्या हम लोग फ्यूचर में कभी कैंसर जैसी लाइलाज बीमारी को ठीक कर सकते हैं? क्या लैब में बनाए गए ऑर्गन्स को हम लोग बॉडी में ट्रांसप्लांट कर सकते हैं ताकि किसी भी इमरजेंसी कंडीशन में हमें किसी डोनर को ढूंढना ना पड़े? क्या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड रोबोट की हेल्प से हम लोग किसी भी मुश्किल ऑपरेशन को सक्सेसफुली कर सकते हैं? तो आज के इस वीडियो में हम लोग इन्हीं सवालों का जवाब ढूंढेंगे और मेडिकल फील्ड के फ्यूचर को समझने की कोशिश करेंगे। आज के टाइम में हर चीज़ डिजिटल होते जा रही है और हमारा मेडिकल फील्ड भी कुछ अलग नहीं है। हमारा मेडिकल फील्ड भी काफ़ी तेज़ी से ग्रो कर रहा है और ऐसा उम्मीद है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की हेल्प से 2050 तक मेडिकल फील्ड पूरी तरह से डिजिटल हो जाएगा। आज के टाइम में ही दुनिया के अलग अलग साइंटिस्ट अलग अलग बीमारियों को ठीक करने के लिए जीन थेरेपी जैसे टेक्निक का यूज़ कर रहे हैं। हम सबको पता है कि कोई भी फ्यूचर नहीं देख सकता है और ना ही हमारे पास कोई ऐसा टाइम मशीन है जिससे कि हम फ्यूचर में चले जाते और देख सकते कि वहाँ चल क्या रहा है। लेकिन आज के टाइम में टेक्नोलॉजी एंड इनोवेशन इतनी तेज़ी से ग्रो कर रहा है कि हम लोग फ्यूचर को प्रिडिक्ट कर सकते हैं। और एक बहुत ही फेमस कहावत है कि अगर हम फ्यूचर की कल्पना कर सकते हैं तो हम उस फ्यूचर को बना भी सकते हैं और आने वाले टाइम में जो भी बदलाव होने वाले हैं उसकी झलक हम लोग अभी ही देख सकते हैं, यानी कि हम लोग कल्पना कर रहे हैं और उसको हम लोग साकार होता हुआ भी देख रहे हैं। हम ह्यूमंस जब भी कोई न्यू इनोवेशन करते हैं तो हम उसकी सिर्फ पॉजिटिव साइड को ही देखते हैं और उससे आने वाले खतरों को भूल जाते हैं। और उम्मीद अभी किया जा रहा है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और ह्यूमन के मिश्रण से कैंसर जैसे लाइलाज बीमारी को भी ठीक किया जा सकता है। लेकिन हम ये भी नहीं भूल सकते हैं कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के डेवलपमेंट से टेक्नोलॉजिकल सिंगुलैरिटी आने की पॉसिबिलिटी जुड़ी हुई है और ये एक ऐसा टाइम होगा जब हमारा कंट्रोल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से पूरी तरह ख़त्म हो जाएगा। लेकिन बस हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ह्यूमन के डेवलपमेंट में हेल्प करे और वो ऐसा कोई काम नहीं करे जो कि ह्यूमंस के डेवलपमेंट के लिए खतरा हो। चलिए देखते हैं कि आने वाले फ्यूचर में हमें किन किन चीज़ों में बदलाव देखने को मिलेगा, जैसे कि stem cell medicine, genetic engineering, bio printing, gene therapy and gene editing, nano robotics and machine learning. ये ऐसा फील्ड है जो आने वाले फ्यूचर को बदल के रखने वाला है। हमारे साइंटिस्ट मेडिसिन को लेकर बहुत ही गंभीर समस्याओं पर रिसर्च कर रहे हैं, जैसे कि एंटीबायोटिक रेसिस्टेंस। एंटीबायोटिक रेसिस्टेंस ऐसा मेडिकल कंडीशन होता है जिसमें हार्मफुल माइक्रोब जो होते हैं उसके ऊपर एंटीबायोटिक्स का कोई भी असर नहीं होता है। ऐसा तब होता है जब हम लोग एंटीबायोटिक्स का बहुत ज़्यादा यूज़ कर लेते हैं, तो एंटीबायोटिक रेसिस्टेंस ऐसा कंडीशन होता है। तो मैं इस पर एक डिटेल वीडियो अलग से बनाऊंगी, अभी तो हम लोग जिस टॉपिक पे उसके बारे में बात कर लेते हैं। पिछले कुछ सालों में वेरेबल गैजेट्स की जैसे बाढ़ आ गई है, लोग खुद की बॉडी को बहुत ही अच्छी तरीके से मॉनिटर कर पा रहे हैं।
आज हम अपनी बॉडी के हार्ट रेट को, ब्लड प्रेशर को, डाइटरी हैबिट्स को और रोज़ाना हम लोग जितने भी स्टेप चलते हैं इसकी जानकारी सिर्फ एक गैजेट की मदद से रख पा रहे हैं। 5G आने के बाद से ऐसे गैजेट में बहुत ही तेज़ी से इम्प्रूवमेंट देखने को मिला है और ऐसा उम्मीद है कि 2050 तक वेरेबल गैजेट्स की संख्या 100 बिलियन से भी ज़्यादा पहुंच जाएगी और ऐसी टेक्नोलॉजी मेडिसिन के फ्यूचर के लिए बहुत ही कारगर साबित होने वाली है। कोविड नाइन्टीन की वजह से हमने जाना है कि कैसे स्मार्टफोन एंड कंप्यूटर की हेल्प से हम लोग वायरल डिजीज़ को स्प्रेड होने से रोक सकते हैं। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है आरोग्य सेतु। इस ऐप का यूज़ हम सबने किया था कोविड नाइन्टीन के टाइम पे, ये हमें अच्छे से याद है। और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से हमने कोविड नाइन्टीन के इफ़ेक्ट को भी काफ़ी अच्छी तरीके से प्रिडिक्ट किया था। आने वाले फ्यूचर में ना सिर्फ शरीर के बाहर पहनने वाले गैजेट होंगे, बल्कि ऐसे भी गैजेट इन्वेंट हो जाएंगे जो कि पेशेंट की बॉडी में यानी कि हमारे बॉडी के अंदर लगाए जा सकते हैं। और बॉडी के अंदर ऐसे सेंसर लगाए जाएंगे जो इंटरनेट से कनेक्ट रहेगा और हमारी बॉडी के अंदर जो भी इम्पोर्टेंट फिजियोलॉजिकल इंफॉर्मेशन है उसको मॉनिटर कर पाएगा। इससे हम एक ऐसे वार्निंग सिस्टम को क्रिएट कर पाएंगे जो डिजीज़ को पहले ही प्रिडिक्ट कर लेगा। तो ऐसे सेंसर को स्मार्ट बॉडीज़ कहा जाता है। और आने वाले फ्यूचर में हम लोग क्लिनिक्स के अंदर ऐसे मेडिकली इन्फॉर्म चैटबॉट भी देखेंगे जो कि पेशेंट को अच्छे से इंफॉर्मेशन दे पाएगा। इससे मेडिकल सिस्टम पर थोड़ा प्रेशर कम रहेगा। और ऐसा भी प्रिडिक्ट किया जा रहा है कि सर्जन बहुत दूर से ही रिमोट कंट्रोल रोबोट के हेल्प से सर्जरी कर पाएगा। ऐसा तब पॉसिबल है जब बहुत ज़्यादा हाई स्पीड इंटरनेट होगा, उसकी वजह से कोई भी सर्जन दूर बैठे सर्जरी रोबोट की हेल्प से कर सकता है। जब कोविड नाइन्टीन पहली बार चाइना में दिसंबर 2019 में डिटेक्ट किया गया था तो सिर्फ एक साल के अंदर ही हमने इमरजेंसी वैक्सीन बना ली थी। ह्यूमन हिस्ट्री में ऐसा पहली बार हुआ था कि हमने इतनी जल्दी कोई वैक्सीन डेवलप की थी। इससे पहले 1960s में चार साल में कोई वैक्सीन बनाई गई थी और हिस्ट्री में पहली बार कोविड नाइन्टीन के टाइम एक साल के अंदर इमरजेंसी वैक्सीन बनाई गई। और ऐसा इसलिए पॉसिबल हो गया है क्योंकि डीएनए सीक्वेंसिंग को हमने डेवलप कर लिया है। इसी डीएनए सीक्वेंसिंग की वजह से डॉक्टरों ने हज़ारों करोड़ों लोगों की जान बचाई है। आने वाले कुछ सालों में मेडिकल साइंस के पास लगभग 10 मिलियन पेशेंट के डीएनए डाटा रहेगा। इससे हम डिजीज़ को अच्छे से प्रिडिक्ट कर पाएंगे और उसके इलाज को ढूंढ पाएंगे। और आने वाले समय में हर न्यू बॉर्न बेबी में रेगुलर डीएनए सीक्वेंसिंग की जाएगी। इससे हम किसी भी डिजीज़ के बारे में वेल इन्फॉर्म्ड पहले से ही रहेंगे और फ्यूचर में हम पेशेंट के इंडिविजुअल डीएनए एनालिसिस की हेल्प से बहुत ही अच्छे तरीके से उसे ड्रग थेरेपी भी दे पाएंगे। एंड फ्यूचर में हम लोग जीन एडिटिंग की हेल्प से हम बैड जीन को डीएक्टिवेट कर पाएंगे और किसी भी जीन को रीराइट कर सकते हैं। इसकी वजह से हम लोग कैंसर जैसे गंभीर बीमारी को पैदा करने वाले जीन को डीएक्टिवेट कर सकते हैं। इस टेक्निक को हम लोग जीन थेरेपी कहते हैं।
अब बात करते हैं हम लोग नैनो मेडिसिन के बारे में। तो नैनो मेडिसिन वो होता है जो कि हम लोग किसी भी नैनो टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हैं, जिसमें नैनोमीटर साइज़ के जो robots होते हैं वो बॉडी के अंदर भेजा जाता है और एक टारगेटेड पार्ट में ड्रग को ट्रांसपोर्ट किया जाता है। तो ये फ्यूचर में एक संभावना है कि ऐसा पॉसिबल हो सकता है। बिना नैनो टेक्नोलॉजी की हेल्प से ऐसे ड्रग को बॉडी नेचुरली एब्जॉर्ब नहीं कर सकती, इसीलिए नैनो टेक्नोलॉजी की हेल्प से हम लोग ऐसे ड्रग को बॉडी में एब्जॉर्ब करवा सकते हैं ताकि उसका इफेक्ट शो हो पाए। और इसी नैनो टेक्नोलॉजी की वजह से फ्यूचर में ड्रग डिलीवरी में एक बहुत ही बड़ा रिवोल्यूशन लाने की उम्मीद की जा रही है और ऐसा पॉसिबल है, ऐसा हो सकता है कुछ ही सालों में। अब बात करते हैं हम लोग सेल टेक्नोलॉजी के बारे में। तो आने वाले फ्यूचर में हम सेल को मॉलिकुलर लेवल पर मैनिपुलेट कर सकते हैं। आपने थ्री डी प्रिंटिंग का नाम तो सुना ही होगा। स्टेम सेल टेक्नोलॉजी की हेल्प से अब बायोलॉजिकल ऑर्गन को भी प्रिंट किया जा सकता है। इससे हमें किसी भी ऑर्गन डोनर को ढूंढना नहीं पड़ेगा और इमरजेंसी कंडीशन में हमें ऑर्गन मिल जाएगा। इसकी हेल्प से हम लोग लैब के अंदर ही बहुत सारे ऑर्गन को बना सकते हैं, जिसकी वजह से इंसानों का लाइफ स्पैन बहुत ही तेज़ी से बढ़ जाएगा। तो आज के इस वीडियो में हमने देखा कि आने वाले फ्यूचर में medical field में कितने सारे चेंजेस होने वाले हैं। तो ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए आप मेरे चैनल से जुड़े रह सकते हो। तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाना।